अरे वाह, आ गई तुम। कैसा रहा मायके में?
बहुत अच्छा आखिरकार चंडीगढ़ गई थी मैं।
क्या? इसका क्या मतलब है? जलंधर अच्छा नहीं है क्या?
हाँ, आखिरकार है ही क्या तुम्हारे जलंधर में?
क्या नहीं है ये बोलो।
ना कोई ढंग की जगह ना कोई ठिकाना। अब पार्लर की ही बात कर लो इतने ज़्यादा रेट्स I हैं जैसे कि मुंबई शहर हो। बॉडी वैक्सिंग करवाने जाओ हनी वैक्स हो तो 2000 से 2500 रुपए दूसरी वैक्स कराओ तो 3000 से 3500 रुपए। चंडीगढ़ में 300 से साढ़े तीन सौ रुपए में हो जाती है और इतनी अच्छी सर्विस के साथ। हम्म और तो और पार्टी मेकअप ब्राइडल मेकअप करवाने चले जाओ बंदे को ईएमआई भरनी पड़ जाएगी। ये है तुम्हारा जलंधर।
अरे ये पार्लर वगैरह की बातें छोड़ो, कुछ और बुरा है तो वो बताओ।
बुरा? अब चंडीगढ़ और जलंधर की जॉब्स ही देख लो। चंडीगढ़ में नाइन टू फाइव जॉब्स होती है एमएनसी कंपनी है एम्प्लॉय बेनिफिट्स भी मिलते हैं वहाँ पे। लेकिन जलंधर में जब आप जॉब करो, सुबह नौ बजे जाओ, रात को आने का कोई भी ठिकाना नहीं है। सैलरी की तो बात ही मत करो जलंधर में, इतनी कम सैलरी है कि रोटी कपड़ा और मकान मूवी का रीमेक बन जाए यहाँ पर। और छुट्टी छुट्टी तो बॉस से मांग मत लेना, बॉस की फटकर हाथ में आ जाएगी। अगर हमने उसे गलती से मेडिकल रिपोर्ट्स दिखा भी दी, हम यहाँ पे बीमार पड़े मर रहे हैं, हमें डेंगू हो रहा है, तब भी छुट्टी नहीं देगा तुम्हारा बॉस।
अरे एक दो चीजों की तो हर जगह खामियां होती हैं, और तो कुछ नहीं है ना।
बेटा आज तो तुम सुनते जाओ, सिक्योरिटी के नाम पे मज़ाक है तुम्हारे जलंधर में। मार्केट में जाकर 10 मिनट के लिए फ़ोन बाहर निकाला था ताकि रील्स बना सकूँ, और क्या हुआ, दो लौंडे आए और फ़ोन चुरा के ले गए।
मुझे जरा बाथरूम जाना है, मैं जाऊं?
रुको यहीं, कहाँ जा रहे हो अभी? और सुनो, मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि जलंधर में सरकार ने ट्रैफ़िक लाइट्स लगाई ही क्यों है, कोई फॉलो तो करता नहीं है। अरे ग्रीन लाइट देखकर क्रॉस करने वाले की भी फटरी होती है कि कहीं से भी आके कोई उसे उड़ा ना दे। ये है तुम्हारा जलंधर। और सुनो, चंडीगढ़ को देख के जलंधर में ट्रैफ़िक कैमरास तो लग गए, लेकिन आज तक किसी का चलान आया है? ज़ीरो मैनेजमेंट है तुम्हारे जलंधर की। और वहाँ देख लो चंडीगढ़ में दस दस चलान तो मेरे ही आ रखे हैं। और बोलो, और बताऊँ, पूरी लिस्ट है मेरे पास। अब फ़ोन में क्या देख रहे हो टुकुर टुकुर?
अरे मेरे पास वो प्रॉपर्टी डीलर का नंबर था ना, सोच रहा हूँ चंडीगढ़ में एक अच्छा सा घर देख लेते हैं।
हम्म, अब लिया ना सही फैसला तुमने। घर लेने से पहले मुझसे पूछ लिया करो। हम्म, और किसी अच्छी जगह में देखना।